Hello YouTube family, welcome back to my YouTube channel. तो कैसे हैं आप लोग? मैं भी अच्छी हूँ। इतना ठंडी पड़ रहा है यहाँ पे, पूरा हाथ पैर एकदम बर्फ़ हो गया है मेरा। और अभी मैं हुडी पहनी हूँ क्योंकि स्वेटर मेरा बुब्बू पहनने नहीं देता है पूरा। उसको स्वेटर देखते हुए बहुत गुस्सा आने लगता है। मैं स्वेटर पहनती हूँ, उसको लगता है ये क्या पहना हुआ है, क्यों पहना है उन्होंने। तो फिर वो खींचने लगता है, काटने लगता है, तो उसको निकाल के फेंक देती हूँ मैं। इसलिए मैंने हुडी पहना तो उसको समझ में नहीं आता है कि ये क्या लगता है, उसको कपड़ा ही पहना हुआ है। कल मैं वीडियो बना रही थी और टोपी मैंने ये सर पे लगा लिया, अब उसको लग गया कि ये क्या पहना लगता है, <laughs> स्वेटर ही है। फिर आके काटने लगा, फिर मैंने हटा के फिर उस मुझे निकाल के फेंकना ही पड़ा हुडी। तो अभी सो रहा है मेरा बुब्बू। अभी धूप हुई है यहाँ अच्छी खासी, बहुत अच्छी धूप हुई है। रुकिए मैं दिखाती हूँ यहाँ का बाहर का वीडियो आप लोग को। अरे अब उठ जाओ भाई, खाना वाना खा लो, बहुत लेट हो गया है बेटा। उठ जा बाबू, उठ जा मेरा बेटा। इतना धूप हुआ है, इतना अच्छा लग रहा है ना कि मैं नीचे चली जाऊँ, थोड़ा धूप लेके आऊँ, लेकिन नीचे जा नहीं सकती मैं, बुब्बू को भगाएगा बहुत वो। और ये डर लगता है छूट के अगर भाग गया तो फिर कौन पकड़ेगा उसको। मेरे अंदर इतनी हिम्मत है नहीं मैं उसके पीछे भागूंगी। तो अभी सो रहा है, उठने ही वाला है बुब्बू। अब मेरा खाना वाना उसको दे देती हूँ मैं अभी। इतना अच्छा मौसम हुआ है कि पूछिए मत। और अभी मैं जा रही हूँ कुछ एक अलग सी नई तरीके की रेसिपी बनाने। बच्चों को बहुत पसंद है वो चीज़, तो बच्चे दो दिन तीन दिन से ही बोल रहे थे, तो मेरा छुट्टी नहीं था तो इसकी वजह से मैंने बनाया नहीं, क्योंकि आते आते ही मुझे सात बज जाता है शाम के और सुबह आठ बजे ही निकल जाओ, इसकी वजह से मैं बना नहीं पा रही थी। तो आज मैंने बनाने के लिए मैंने सारी तैयारी कर ली है, तो बच्चे आएंगे तो आज उनको खाने के लिए यही दूंगी मैं। तो शाम को बहुत खुश हो जाएंगे बच्चे, पूरा देखते ही खुश हो जाएंगे। दोनों मम्मी ने आज बना ही दिया। तो बेटी भी बोल रही थी बहुत दिन से, बेटा भी बोल रहा था, तो दो तीन चीज़ वो लोग फरमाइश सुनाए हैं कि मम्मी ये बनाओ। तो देखती हूँ अभी टाइम मिलेगा तो बनाना चालू करती हूँ मैं। आज बनाऊँगी दो तीन चीज़ बच्चों के लिए, तो आज खा लें वो लोग, क्योंकि दो दिन मेरा छुट्टी रहता है, तो गुरुवार शुक्रवार छुट्टी रहता है, तो आज मेरा छुट्टी है, कल भी छुट्टी है। तो दो दिन बच्चों के लिए कुछ ना कुछ बना देती हूँ अच्छा अच्छा चीज़। खाना तो वो लोग <laughs> को नहीं बनाऊंगी अभी, खाना वो लोग खाएंगे भी नहीं, स्कूल से आएंगे तो थोड़ा उनको खाना तो बेचारे रोज़ ही खाते रहते हैं, तो थोड़ा चटपटा कुछ आज बना दूँ। और जब मैं घर में रहती हूँ तो वो लोग आने के बाद खाना नहीं खाते हैं, उनको कुछ अलग सा चाहिए होता है, कुछ अच्छा नए तरीके का कुछ बना के रखो तो वो लोग खाएंगे। खाना बोलते खाना नहीं खाएंगे, और नहीं बना रहेगा ना तो खाना नहीं खाएंगे, नमकीन बिस्किट या ऐसा कुछ खा लेंगे। तो देखती हूँ, चलती हूँ, कुछ बना देती हूँ उनके लिए।
तो अभी खाली तैयारी करके रखती हूँ और अभी बज रहे हैं, एक बज रहे हैं। तो एक बजे तो अभी बना दूँगी तो ठंडा हो जाएगा। तो जब खाली सब कुछ रेडी करके रखती हूँ, जब वो लोग आएँगे तो फ्राई कर करके गरम गरम दे दूँगी, वो लोग भी खा लेंगे। हस्बैंड का भी आज ऑफ़िस है तो जैसे कि मैंने बोला था कि बुब्बू को मेरे देखने के लिए कोई नहीं है तो जब मैं, मेरा वीक ऑफ़ रहेगा तब ये हस्बैंड को बोला है मैंने आप ऑफ़िस जाना। तो उनको भी तीन दिन ऑफ़िस कर दिया है, कंपलसरी जाना ही जाना है। तो आज कल मेरा छुट्टी है तो आज और कल जाएँगे। दो दिन हस्बैंड भी ऑफ़िस जाएँगे तो उनको भी मैं बोली कितना बजे तक आओगे तो बोल रहे शाम हो जाएगा आने में। तो वो भी चार पाँच बजे तक ही आ जाएँगे। तो सब लोग शाम को ही स्नैक्स के टाइम पे आ जाएँगे तो आज अच्छा स्नैक्स बना देती हूँ, सब लोग घर में ही हैं। तो सब लोग जब घर में रहते हैं ना तो कुछ भी बनाओ तो अच्छा लगता है। कोई घर में अगर बच्चे स्कूल चले जाते हैं या हस्बैंड ऑफ़िस चले जाते हैं तो अच्छा नहीं लगता है बनाने के लिए। बच्चे जिद करते हैं तो हस्बैंड ऑफ़िस रहते हैं तो भी मन नहीं करता है बनाने के लिए कि एक लोग खाएँगे, एक लोग नहीं खाएँगे। तो सब लोग घर में रहते हैं तो सब कुछ बनाने में अच्छा भी लगता है कि कुछ भी बना के आदमी खा सकता है। तो मतलब पूरा परिवार अपना खाएगा तो अपने को अलग सी खुशी होती है। और कोई नहीं रहता, आज मैंने खाना ही नहीं बनाया <laughs> अपने लिए और मैं खाऊँगी भी नहीं। जब सब लोग आएँगे तो साथ में खाऊँगी, क्योंकि सब लोग नहीं रहते हैं तो मैं खाना भी नहीं खाती हूँ। मुझे अच्छा नहीं लगता है और अकेले में खाने के लिए तो मैं खाना भी नहीं बनाई हूँ, मैं खाऊँगी भी नहीं। आज मैं, आज मेरी बेटी बनाई थी भगवान को चढ़ाने के लिए साबूदाना की खिचड़ी भोग लगाई थी तो पाँच बजे ही उठ के बना दी थी, वो भोग बना के और रख दी थी, बोली मम्मी खा लेना। तो मैंने वही थोड़ा सा खाया है और वही खा के मैं रह लूँगी, अभी मैं खाऊं <laughs> बनाऊँगी भी नहीं। खाना बनाया मैंने अपने बुबू के लिए बनाया है तो उसके लिए चावल बनाया है तो उसको पनीर, घी, नमक, चावल करके दे दिया है, वो खा लेगा। तो अभी तो खा भी नहीं रहा है, अभी तो सोया हुआ है, ड्रामा कर रहा है। अभी एक घंटा उसके मुँह में डालूँगी, उसको टेस्ट कराऊँगी, उसको टेस्ट लगेगा तब जाके खाएगा, नहीं तो उसको पसंद आएगा तो खाएगा, नहीं तो नहीं खाएगा। वैसे घी, नमक, चावल और पनीर ये सब डाल के देंगे ना तो खाता है, उसको बहुत पसंद है ये सब। और नॉन वेज में चिकन पसंद है, अभी चिकन वो भी नहीं खा रहा है, उसको पसंद अब मतलब ऊब गया है, अब नहीं खा रहा है दो तीन दिन से। तो अभी घी नमक चावल खा रहा है तो मैं अच्छा है कम से कम वेज खाने लगे ना तो नॉन वेज छूट जाए, उसके लिए जो लाते हैं उसके लिए भी लाना बंद हो जाएगा, कम से कम टेंशन फ्री हो जाएगा। लेकिन खाता नहीं है तो फिर लाना ही पड़ता है। तो उसके लिए इंडक्शन लिए, उसी में अलग से बना के उसको दे देते हैं खाने के लिए, हस्बैंड बना देते हैं तो वो खा लेता है। नहीं खाएगा तो अच्छा नहीं लगता है ना फिर। और दिन भर मुँह बाँध के बैठा, अभी एक बज गया है, दूध तक नहीं पिया है, दूध भी रखा हुआ है नहीं पिया है, खाना रखा हुआ है नहीं खा रहा है। अभी उसका मूड करेगा तब खाएगा। अभी दूध पिलाऊँगी उसको, दूध थोड़ा मलाई वगैरह उसके मुँह में डालूँगी, उसको अच्छा लगेगा, टेस्ट लगेगा, फिर आके दूध पिएगा, फिर खाना खाएगा। नहीं तो ऐसे ही अभी बैठा हुआ, अभी सो रहा है ऐसे ही। अभी उठेगा थोड़ी देर में तो खाएगा। अभी उसको एक घंटा ड्रामा करोगे तो खाएगा, नहीं तो शाम तक ऐसे ही खाना पड़ा रहेगा, खाएगा भी नहीं और परेशान करेगा वो मुझे अलग से।
सब लोग घर में नहीं रहते तो मेरा भी मन नहीं लगता। हस्बैंड को फ़ोन क्यों बोल रही हूँ, कब तक आओगे? तो बोल रहे हैं, क्यों? मुँह खुजली कर रहा है क्या? झगड़ा करने के लिए कोई भी नहीं है। मैं बोली, नहीं, ऐसा नहीं है, झगड़ा नहीं करती हूँ मैं। तो कुछ कुछ बोलती रहती हूँ ना, बोलते हैं ना कि ठंडी बहुत पड़ रही है, अपने बीवी से थोड़ा संपर्क बना के रखे, क्योंकि आपकी बीवी कुछ ना कुछ ऐसा बोलेगी कि आपके तन बदन में आग लग जाएगी। तो नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। बोलते हैं कि कुछ ना कुछ मुझे जैसे गुस्सा लग जाता है ना तो मैं बोल ही देती हूँ। तो वही बोल रहे हैं हाँ कोई लड़ाई करने के लिए नहीं मिल रहा होगा ना इसलिए। <laughs> तो मैं बोली, नहीं, वो तो मैं फ़ोन पे भी कर सकती हूँ अगर मुझे करना है तो। फ़ोन तो है ही, अब आजकल इतनी सब सुविधा हो गई है कि आदमी को सामने बैठने की ज़रूरत नहीं अगर मुझे लड़ाई करनी है तो मैं फ़ोन करके भी कर सकती हूँ। ऐसा नहीं है, लेकिन अकेले घर में अच्छा भी नहीं लग रहा है, एकदम बोर हो गई हूँ, बच्चे स्कूल चले गए हैं और बच्चों को छुट्टी कराऊँगी तो वो भी डांट पड़ेगी <laughs> मुझे। तो नहीं, छुट्टी नहीं कराती हूँ मैं बच्चों की अपने। स्कूल गए स्कूल से लापरवाही नहीं कर सकते, उनका भविष्य जो है पहले उनका फ्यूचर है, उसके बाद में सब कुछ है। तो अभी अब बुब्बू भी मेरा सो रहा है ना, वो भी नहीं खेल रहा है, नहीं तो खेलता तो थोड़ा अच्छा लगता। और खेल भी नहीं रहा है, जाके सोया हुआ है। अभी मेरा घर का काम भी हो गया है। देखते हैं क्या कर सकते हैं अभी। सुनेगा तब ना। बुब्बू, आजा लल्ला। लल्ला सुन ही नहीं रहा है मेरा। आजा बेटा, आओ खाओ खाओ कर लो। अभी पता नहीं कब खाएगा, कब उठेगा। वो खा ले तो मुझे भी थोड़ा अच्छा लगेगा, सुकून मिल जाए, मैं जाके सोऊं थोड़ा एक आध घंटा रेस्ट करूँ। कोई और नींद भी नहीं आएगी अभी तो क्योंकि अभी बच्चे आएँगे चार बजे तक। अभी बहुत टाइम है आने में तो <laughs> अभी बैठ के मैं क्या करूँगी, तब तक मैं जा रही हूँ उन बच्चों का अपने स्नैक्स का तैयारी वगैरह कर देती हूँ। वैसे मैंने कर लिया, आधा से ज़्यादा मेरा हो गया और आप लोग ब्लॉग देखिएगा क्या बना रही हूँ मैं। और चाय के साथ खाने में ना बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत ही टेस्टी है और सबको बहुत पसंद आता है। सुबह भी बना के खा सकते हो, शाम को तो ये सब चीज़ शाम को ही अच्छा लगता है। सुबह हम लोग ज़्यादा मैं ये सब नाश्ता वगैरह बनाती नहीं हूँ, बनाती भी हूँ तो शाम सुबह कोई खाता भी नहीं है। सुबह इतना सबको जल्दी भागम भाग रहती है, सुबह छुट्टी के दिन भी नहीं कोई खाता है। इडली वगैरह मंगा लेते हैं, इडली चटनी सांभर यही सब खा लेते हैं। सुबह किसी को पसंद ही नहीं है कुछ खाना हमारे घर में। सबको जो सुबह खाली नाश्ता ऐसे कुछ जैसे पोहा हो गया, उपमा हो गया, तो उपमा भी मेरे बच्चों को पसंद नहीं है। बहुत कम, मतलब डांटू वाटूँगी तब खाएँगे, नहीं तो इतना नहीं। थोड़ा बहुत उपमा मेरे हस्बैंड को पसंद है उपमा, मुझे भी पसंद है, तो यही सब बनाती हूँ सुबह। सुबह के टाइम पे पोहा, उपमा, साबूदाने का खिचड़ी, इडली, डोसा, यही सब नाश्ता रहता है हम लोग का। और जो बनाना रहता है वो सब शाम को ही बनाती हूँ। और शाम को अच्छा भी लगता है थोड़ा खाने में, क्योंकि शाम का जो नाश्ता रहता है ना वो चाहिए चाहिए होता है मेरे बच्चों को। सुबह आप कुछ भी दे दोगे तो चलेगा, तो सुबह ये बना देती हूँ।
कुछ भी दे देती हूँ मैं सुबह ना तो सुबह खा लेंगे क्योंकि जल्दी रहती है उनको। जानते हैं मम्मी चिल्लाएगी तो पापा डांटेंगे, <laughs> नहीं खाएँगे तो तो कुछ भी खा लेते हैं। छुट्टी के दिन भी कुछ भी ये सब तो बनता ही रहता है तो ये सब बना देती हूँ तो ये लोग खा लेंगे। लेकिन शाम को अच्छा कुछ स्नैक्स वगैरह चाहिए होता है बच्चों को तो शाम के लिए मैं अलग से तैयारी करके रखती हूँ। वो तो मैं आती हूँ तो मैं बनाती हूँ, शाम को भी सात भी बज जाता है मुझे आने में। साढ़े सात, आठ तक भी बनता है तो भी बच्चे खाएँ, उनको चाहिए ही चाहिए होता है तो सात, साढ़े सात, आठ बजे तक बना देती हूँ। कभी अगर नहीं मन किया तो समोसा वगैरह ला देती हूँ बाहर से तो वो खा लेते हैं। तो ये सब वड़ा पाव, समोसा, अभी तो यहाँ ये सब मिलने लगा है। जब हम लोग बैंगलोर में आए थे ना स्टार्टिंग में, आज के कितना हम लोग को तेरह साल, चौदह साल हो गया यहाँ आके। तेरह चौदह साल हो गया या तेरह, बारह या तेरह तेरह साल हो गया, तेरह साल से ज़्यादा ही हो गया। तो जब हम लोग आए थे ना तो हमारे यहाँ कुछ भी नहीं था इधर, कुछ भी नहीं था। एक पानी पूरी की दुकान थी, वो भी जो हम लोग पहले अपार्टमेंट में रहते थे वहाँ पे एक पानी पूरी की दुकान थी, बाकी और कुछ भी नहीं था। और वो भैया भी हमारे गाँव के ही हैं तो तभी से उनसे पहचान वगैरह हो गई थी हमारी। और अभी तो इतना मॉल, इतना मतलब मार्केट तक भी कुछ नहीं था खाली। और ना सात बजे के बाद या साढ़े छः, सात बजे के बाद ना यहाँ बस नहीं चलती थी बीएमटीसी। तो अगर बस से भी, अगर जिसकी बाइक वगैरह पर्सनल गाड़ी है तो वो आ जाता, लेकिन साढ़े सात, आठ बजे के बाद डर लगता था बहुत। तो और अभी अभी तो इतना मतलब आप दो बजे रात में भी कभी भी आ जा सकते हो, कोई डर नहीं है। अभी तो एकदम पूरा भर भर गया है पूरा मार्केट से यहाँ से लेके वहाँ तक। अभी तो आप देख रहे हैं इतना मॉल, इतना मॉल हो गया है और इतनी सारी दुकानें हो गई है, होटल हो गया है, पानी पूरी और वड़ा पाव, समोसा, अभी तो जो चाहिए सब मिलेगा यहाँ पे खाने के लिए। तो अभी टेंशन नहीं, अभी बहुत अच्छा लगता है। हम लोग वहाँ पे, हम अपार्टमेंट में रहते थे ना, वहाँ एक अंदर ही दुकान थी तो वहाँ पे सब चीज़ मिल जाता था, होटल नहीं था। बाद में तीन चार साल के बाद में एक होटल भी खुला था वहाँ पे, अभी भी है वो होटल, अपार्टमेंट के अंदर ही खुला था। तो अभी वो जो दुकान थी ना वो अभी भी है, तो वो दुकान में सारा सामान मिलता था। तो वही एक पूरे अपार्टमेंट का सहारा था और अपार्टमेंट भी हमारा बहुत बड़ा था और बहुत अच्छा भी है अपार्टमेंट वो। तो हम लोग ने यहाँ घर खरीद लिया तो हम लोग आ गए यहाँ पे, लेकिन वहाँ की याद बहुत आती है क्योंकि वहाँ हम लोग नौ दस साल थे, बहुत अच्छा लगता था वहाँ पे। अभी देखते हैं, तो वही दुकान सहारा थी हमारी, उसी से हम लोग सब पूरा अपार्टमेंट वहीं से ही लेता था, एक ही दुकान ही थी। अभी तो बहुत दुकान हो गई है, मॉल हो गया है अंदर ही, और रोड से निकलो तो पूरा मतलब पूरा एकदम मार्केट जैसा हो गया है पूरा यहाँ अगल बगल में। और हमारे एरिया में खाली एक मेरे बच्चों का जो स्कूल है वो था, और मेरी एक कंपनी थी जिसमें पुरानी कंपनी में मैं काम करती थी, वो कंपनी थी बस, आग बाकी कुछ भी नहीं था। ये अपार्टमेंट भी नहीं था, ये तो अभी नया बना है, ये ए ब्लॉक है उधर वो साइड में।
तो जब हम लोग आए थे छः सात साल हो गया था, उसके बाद में वो बनना चालू हुआ। तो वो उसके बाद में ये ये भी लिया था, ये चार पाँच साल, ये भी तीन या चार साल बनने में ये भी अपार्टमेंट लगा था। तो फाइनली मिल ही गया हम लोग को। <laughs> तो इसका बहुत सपना था हम लोग को। तो अपना घर का सपना होता है ये सबको मतलब खुशी होती है, एक अलग की खुशी होती है कि अपना घर है, अपने कमाई से लिया है, किसी का सपोर्ट नहीं, किसी का कुछ भी नहीं, कोई नहीं बोल सकता कि हमने तुमको ये दिया है, तुमने हम, हमारा, हमने तुम्हारा ये हेल्प किया, हमने तुम्हारा वो हेल्प किया, कोई सुनाने वाला नहीं है, किसी का एक चवन्नी नहीं लगा है इसमें, सिर्फ़ मेरा और मेरे हस्बैंड का, हम दोनों की मेहनत है ये, और सबसे बड़ी मेहनत मेरे बच्चों की है, मेरे बच्चे इतने छोटे छोटे थे जब मैं यहाँ बैंगलोर में आई थी, मेरे दोनों बच्चे बहुत छोटे छोटे थे। कैसे कैसे करके मैंने जॉब किया और आप लोग समझ सकते हैं जॉब लेडीज़ जॉब करती है तो अपने बच्चों को संभाल के और घर भी संभालना, बच्चे छोटे, बहुत छोटे छोटे थे मेरे बच्चे। बेटा मेरा दो ढाई साल का था, बेटी मेरी तीन साल की, एक साल का ही दोनों में डिफरेंट, ज़्यादा छोटे बड़े नहीं है, एक ही साल का है। तो बहुत छोटे छोटे थे, वो मैं वीडियो आप लोग को दिखाऊँगी। अभी वो पुराना वीडियो फ़ोटो कुछ है ही नहीं, मेरे हस्बैंड का मोबाइल था, वो चोरी हो गया। तो इसके वजह से वो वाला मोबाइल में सारा फ़ोटो वगैरह था, चला गया, मिल भी नहीं रहा है अभी वो फ़ोटो वगैरह। नहीं तो मैं ब्लॉग में आप लोग को दिखाती कितने छोटे थे मेरे बच्चे। तो आप लोग सोच ही सकते हो कि अभी इतने बड़े हैं मेरे बच्चे, तेरह चौ, तेरह साल की मेरी बेटी है और बारह साल का मेरा बेटा है। तो कितने छोटे रहे होंगे मेरे बच्चे, दोनों लोग बहुत छोटे छोटे थे। तो बेटा मेरा ठीक से बोल भी नहीं पाता था और इस दोनों को मैं डे केयर में रख के और जहाँ मैं पुराने ऑफ़िस में काम करती थी ना, ये बहुत अच्छा था, वहाँ पे डे केयर था। तो वहाँ पे डे केयर था, कोई चार्ज वगैरह नहीं था। तो हम लोग बच्चे अपने रख सकते थे वहाँ पे तो मैं ले जाती थी, वहाँ रखती थी। स्कूल बच्चे जाते थे, आते थे तो डे केयर में उनको पसंद नहीं था। स्कूल से आने के बाद आप समझ सकते हैं कि घर कितना, घर में बच्चे आते हैं तो खुल, एकदम अच्छे से खुल के खेल सकते हैं। तो बच्चों को तब तो यही था और बच्चे मेरे आने के बाद डे केयर जाते थे, फिर मैं शाम को उनको लेके आती थी। वहाँ का टाइमिंग नौ से साढ़े पाँच तक था। तो फिर आने में, फिर आके फिर बच्चों को खिलाना पिलाना, इतना मतलब कैसे कैसे करके बच्चे मेरे खाने में इतना ड्रामा करते थे, इतना परेशान करते थे कि पूछे, बहुत परेशान करते थे मेरे बच्चे, खाना भी नहीं खाते थे। तो कैसे कैसे खाना, बच्चे तो मेरे अभी तक बहुत परेशान करते हैं, खाने में तो सबके बच्चों का ड्रामा रहता है, तो मेरे बच्चों का बहुत ही ज़्यादा रहता है। मैं जहाँ रहती थी वहाँ सबको पता है कि सबके बच्चे खा लेंगे लेकिन शालू के बच्चे नहीं खाएँगे। मैं कहीं फ़ंक्शन में भी जाती थी ना तो सबके बच्चे देखती थी प्लेट लेके अच्छे से खा लेते थे, लेकिन मेरे बच्चे कभी नहीं खाते थे। सब लोग डांटते भी थे, जितनी दीदी लोग थी, भाभी लोग, शालू खिला, शालू कितना खिलाऊं, ये लोग खाते ही नहीं है। बोलती दीदी मैं एक घंटा इन लोग को खिलाऊँगी इससे अच्छा। फिर मैं घर में आके उन लोग के लिए कुछ बना देती थी, खिचड़ी वगैरह, दाल चावल, तो फिर मैं घर में उनको खिलाती थी। तो यही है, मेरे बच्चे कहीं भी अब तो खा लेते हैं, अब तो थोड़ा समझदार हो गया, अब अपने हाथ से खा लेते हैं दोनों खाना। तो अभी टेंशन नहीं है, अभी तो थोड़ा समझदार भी हो गए। मेरे बच्चे शुरू से ही बहुत समझदार हैं, ऐसा नहीं है। तो तो ये घर जो है ना, ये मुझसे ज़्यादा मेरे बच्चों की मेहनत है। उनका बहुत मतलब जो तड़प तड़प के रोते थे ना जब डे केयर जाना रहता था तो मुझे अच्छा नहीं लगता था। तो क्या करेंगे, लेकिन जब कोई सपोर्ट के लिए आपके आगे पीछे नहीं रहता है तो आपके ऊपर जब ज़िम्मेदारी आ जाएगी ना तो उसको निभाना ही है किसी भी कीमत पे करके। तो कोई आज बोल नहीं सकता, लेकिन हाँ बुरा सबको बहुत लगा है। जब मैं घर लिया ना मैंने तो हमारे जो अपने खुद खास लोग हैं ना, उन्हीं को आग लग गई बदन में कि क्यों ले लिए ये लोग। अरे सब लोग, अरे तुमने तो अपना घर ले लिया, तुम तो सेट हो गए हो। अरे सेट हो गए तो किसी की कमाई से सेट नहीं हुए हैं, हम अपनी कमाई से सेट हुए हैं, अपने दम पे सेट हुए हैं, अपने एक एक कैसे कैसे करके हमने पैसा कमाया, कैसे कितना मेहनत की, मेरे बच्चों ने कितना मेहनत की, तब कोई नहीं आया था सपोर्ट करने के लिए, तब कोई नहीं दिखा था। अरे तुमने तो घर ले लिया, तुम तो सेट हो गए हो। ऐसा लगता है कि सबने लाके मुझे खजाना दिया था और हम सेट हो गए हैं, जो हमारा था वो तक किसी ने नहीं दिया, और तो अपना तो छोड़ ही दो, जो हमारा है ना, हमारा वो बोलते हैं ना, हमारा हमें मिल जाए वही बहुत बड़ी बात है। तो क्या बोले अभी, जाने दीजिए दोस्तों, फैमिली वाली बात है, कुछ नहीं बोलना है। वो बाद में कभी ब्लॉग बनाऊंगी तो आप लोग को पता चल जाएगा और फिर बताऊंगी कभी कहानी, किसी को <laughs> बोलने की ज़रूरत ही नहीं है। तो ये घर किसी के एक चवन्नी का नहीं है और किसी कोई बोल नहीं सकता हमको, क्योंकि ये घर मेरे बच्चों के और मेरे मेहनत का है और मेरे हस्बैंड की मेहनत का है। ये हम लोगों ने दिन रात एक करके, और जब हम लोग आए थे, जहाँ हम लोग रहते हैं अपार्टमेंट में, वहाँ सबको पता है कि मैंने कितनी मेहनत की है और बहुत ज़्यादा मैंने मेहनत की है, तब आज ये घर हुआ है। तो एक घर बनाने के लिए नॉर्मल आदमी कितनी मेहनत करता है वो आप सबको भी पता ही होगा, ऐसे नहीं हो जाता है कुछ भी, बहुत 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 मेहनत करनी पड़ती है दोस्तों। और मैंने की बहुत मेहनत की और आज तक कर ही रही हूँ, और देखते हैं कितना दिन भगवान मेहनत <laughs> करवाते हैं। तो कोई रास्ता भी नहीं है मेहनत के सिवा, मेहनत ही एक ऐसी चीज़ है कि जो हमारे जीवन के लिए यही एक ऐसा है कि मेहनत के सिवा और कोई रास्ता ही नहीं है दोस्तों। करना है तो करना है, क्योंकि जिम्मेदारी है तो मेहनत करनी ही है और कोई रास्ता भी नहीं है। तो कैसा लगा दोस्तों ब्लॉग, बहुत लंबा हो गया, फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye.